दोस्तों आप सबी लोगों का हमारे इस यूटूब चैनल पर स्वागत है आज के इस वीडियो के माद्धम से हम आपको LLB 3 years सिलेवर्स के बारे में बताएंगे अगर आप LLB कर रहे हो तो आपको अपने सिलेवर्स के बारे में जानकारी होना अवस्थ्थ है क्योंकि LLB 3 साल की होती है और 6 सेमेश्टर होते है LLB पहली साल में 2 सेमेश्टर है और दूसरी साल में 2 सेमेश्टर है और तीसरी साल में 2 सेमेश्टर है कुल मिलाकर 6 सेमेश्टर होते है LLB फर्ष्ट सेमेश्टर सिलेवर्स के बारे में आज हम आपको इस बीडियो के माध्यम से बताएंगे और एह भी बताएंगे कि आपको किताब से पढ़ना है कि बेरेक्ट से पढ़ना है कि नोट्स से पढ़ना है दोस्तो सबसे पहला सब्जेक्ट है जनरल इंग्लिस यानि कि सामान में अंग्रेजी भासा दोस्तों अंग्रेजी में ना तो आपको किसी किताब से पढ़ना है ना ही 20 से पढ़ना है केवल पिछले दो साल पुराने पेपर ही पढ़ना है अंग्रेजी का पेपर बहुत ही सिंपल आता है अंग्रेजी के पेपर में पूशा जाता है application लिखने के लिए Hindi to English Translate करने के लिए English to Hindi Translate करने के लिए और synonyms, antonyms अगर आपसे थोड़ी सी grammar बनती है तो आपसे English का पेपर बन जाएगा अगर आपको पिछले साल के पुराने पेपर चाहिए तो आप हमारी वीडियो पिले लिस्ट में जाकर देख सकते है इसके बाद दूसरा subject आता है law of contact पिथम यानि कि भार्तिय संदा अधीनियम पिथम इसके लिए दोस्तों आपको बेरेक्ट से पढ़ना है आप मार्केट में जाकर भार्तिय संदा अधीनियम का बेरेक्ट खरीद लिजिए इसी से आपको पढ़ना है और आपको competition की तयारी करना है तो बेरेक्ट ही खरीदिये बेरेक्ट ही सबसे अच्छा होता है और अगर आपको इसका notes चाहिए तो आपको और भी दे दिया जाएगा PDF के माध्यम से दोस्तो इसके बाद तीसरा subject है constitutional law यानि की भार्तिय सम्मिधान इंडियन constitution में आपको दोस्तो बेरेक्ट पढ़ना है और market से कोई भी किताब आप खरीद लिजिए book है सभी अच्छी होती है मैंने लेकर किसी भी book से नहीं पढ़ा मैंने तो अपने notes से पढ़ा है अगर आपको भार्तिय सम्मिधान का notes चाहिए तो आपको वह भी उपलब्द करा दिया जाएगा इसके बाद चोथा subject है दोस्तो law of taught यानि की अपकरत्य विधी अपकरत्य विधी में दोस्तो आपको टॉन्टी से नहीं पढ़ना है आपको PDF की माध्यम से बहुत ही सरल और सिंपल भासा में मैंने notes बनाया था ओहीं पढ़ना है आपको PDF की माध्यम से उपलब्द करा दिया जाएगा हम आपको अपना भाटसप नंबर description box में दे रहेंगे आप हम से संपर्क कर सकते हो ना ही कोई book खरीदना है taught के लिए इसके बाद पांचमा subject है Indian Panel Code IPC IPC दोस्तो महात्पून है IPC के लिए आपको bare act खरीद लेना है market से और एक book है जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही अच्छी book है जिससे मैं भी पढ़ता हूँ प्रोभेसा सूरी नारान मिस्र यानि की जी एन मिस्र की book है बहुत ही अच्छे writer है जिनोंने एक book लिखी है बहुत ही simple और सरल भासा में लिखी गई है एही book आपको market से दोस्तों खरीद लेना है अगर आपको IPC का notes चाहिए तो आपको और भी मिल जाएगा इसके बाद छटमा subject है public international law यानि की अंतर राष्टिये बिधी इसका दोस्तों ना तो आपको किताब से पढ़ना है ना ही 20 से पढ़ना है पिछले दो साल के paper देखना है और आपको अगर notes चाहिए international law का ओह भी आपको दे दिया जाएगा जिसमें केवल 12 question है उन 12 question में से 10 question आपके exam होगा जब उसी notes से exam में रखे मिलेंगे इसलिए आपको किसी book से ना ही 20 से पढ़ना है दोस्तों इसी पिरकार मैंने भी जब LLV कर रहा था अपने notes पढ़े थे और कुछ गिताबे और कुछ बैर्यक्टों से तैयारी कीए दोस्तों एहीं आपका slivers है LLV पिथम semester में अगर आपको एह वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को like करें share करें और subscribe करें और अगर आपको किसी भी पिरकार की मेरी help की जरूरत है तो आप comment box में comment करें दोस्तों धन्यबाद जै हिंग जै भारत बंदे मात्रम